प्रधानमंत्री देश में ठगी का व्यापार कर रहे, गारंटी निकली झूठ, rahul ghandi ने pm modi पर बोला हमला। congress नेता rahul ghandi ने प्रधानमंत्री narendra modi पर सीधा हमला करते हुए गुरुवार को कहा कि वह झूठ बोलते हैं और देशवासियों को झूठे सपने दिखाकर वोट के लिए ठगी का व्यापार कर रहे हैं। rahul ghandi ने कहा कि pm modi आज देश की जनता को गुमराह करने के लिए गारंटी की बात करते हैं, लेकिन सच ये है कि उन्होंने पहले जिन गारंटियों की बात की थी वह सब झूठ साबित हुई। उनमें से कोई भी वादा पूरा नहीं किया। उन्होंने कहा, मोदी जी नई गारंटियों से पहले पुरानी गारंटियों का हिसाब करो। दस सालों में झूठे सपनों का बाइस्कोप लेकर घूम रहे प्रधानमंत्री देश में ठगी का व्यापार कर रहे हैं। भाजपा सरकार मतलब झूठ और अन्याय की गारंटी, देश के सपनों के साथ न्याय congress करेगी। congress नेता ने प्रधानमंत्री पर वादे पूरे नहीं करने का आरोप लगाते हुए कहा कि उन्होंने जो भी गारंटी दी वह सब झूठ साबित हुई। इसका विवरण देते हुए rahul ghandi ने जो दो करोड़ नौकरी हर साल की गारंटी झूठ, किसान की आय दोगुनी करने की गारंटी झूठ, काला धन वापस लाने की गारंटी झूठ, महंगाई कम करने की गारंटी झूठ, हर खाते में पंद्रह लाख रुपए की गारंटी झूठ, महिला सुरक्षा और सम्मान की गारंटी झूठ, सौ स्मार्ट सिटी बनाने की गारंटी झूठ, रुपये को मजबूत करने की गारंटी झूठ, चीन को लाल आंख दिखाने की गारंटी झूठ, न खाऊंगा न खाने दूंगी गारंटी झूठ।